भारत माता की भारत माता की हिमाचल प्रदेश के गवर्णर स्रिमान राजेंद्र जी यहां के लोकप्रिय और कर्मठ मुख्यमंत्री मेरे मित्र स्रिमान जैराम ठाकूर जी प्रदेश के अध्यक्ष्य हमारे पुराने साथी स्रिमान सुरेज जी केंद्र के मंत्री परिशत के मेरे साथियों सांसद गर्ण विधायक गर्ण हिमाचल के सभी जन प्रतिनी दिगान आज मेरे जीवन में एक विशेश दिवस भी है और उस विशेश दिवस पर इस देव भुमी को प्रणाम करने का मोका मिले इससे बिड़ा जीवन का सौभाग्य क्या हो सकता है आप इतनी बड़ी तादाद में हमें आशिर्वाद देने के लिए आए मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ अभी देश के करोडों करोड किसानों को उनके खाते में पी-एम किसान सम्मान निदी का पैसा ट्रांसपर हो गया पैसा उनको मिल भी गया और आज मुझे शिमला की दर्ती से देश के दस करोड से भी जादा किसानों से खाते में पैसे पहुचाने का सवभाग्य मिला है वे किसान भी शिमला को याद करेंगे हिमाचल को याद करेंगे इस देव भूमी को याद करेंगे मैं इन सभी किसान भाईयों बैनों को भी रजय से बहुत बहुत बधाई देता हूँ अनेक अनेक शुब का मनाई देता हूँ साथियों ये कारकम शिमला में है लेकिन एक प्रकार ये कारकम आज पुरे हिंदुस्तान का है हमारी यहाँ चर्चा चल रही थी कि सरकार के आट साल होने पर कैसा कारकम किया जाए कौन सा कारकम किया जाए तो मेरे हमारे नड़ा जी जो इमाचल के ही है हमारे जैराम जी उनकी तरब से एक सुजाव आया और दोनों सुजाव मुझे बहुत अच्छे लगे यह आठ वर्स की निमित कल मुझे करोना काल में जिन बच्चों ने अपने माता और पिता दोनों खो दिये ऐसे बच्चों का जिम्मा समालने का अवसर कल मुझे मिला देश के उन हजारों बच्चों का देखभाल का निरने सरकार ने किया और कल उनको मैंने कुछ पैसे भी भेज दिये डिजिटली आठ साल की पूर्ती में ऐसा कारकम होना मन को बहुत शुकुन देता है आनन देता है और फिर मेरे सामने सुजावाया कि हम एक कारकम हिमाचल में करें तो मैंने आख बन करके हाँ कह दिया क्योंकि मेरे जीवन में हिमाचल का स्थान इतना बड़ा है इतना बड़ा है और खुशी के पल अगर हिमाचल में आकर के बिताने का मोका मिले तो फिर तो बात ही क्या बनती है आज इसलिए मैंने कहा कि 8 साल के निमित देश का ये महत्वपून कारकम आज शिमला की दर्ती पे हो रहा है जो कभी मेरी कर्म भूमी रही मेरे लिए जो देव भूमी है मेरे लिए जो पुन्य भूमी है वहाँ पर मुझे अदेश भासियों को इस देव भूमी से बात करने का मोका मिले ये अपने आप मेरे लिए खुशी अनेग गुना बढ़ा देने वाला काम है साथियों 130 करोड भारतियों के सेवक के तौर पर काम करने का मुझे आप सबने जो आउसर दिया मुझे जो सउफा के मिला सभी भारतियों का जो विश्वास मुझे मिला है अगर आज मैं कुछ कर पाता हूँ दिन राद दोड़ पाता हूँ तो ये मत सोचिये कि ये मोदी करता है ये सब तो 130 करोड देश्वासों की कृपा से हो रहा है आशिरवात से हो रहा है उनकी बदौलत हो रहा है उनकी ताकत से हो रहा है परिवार के एक सदस्य के तौर पर मैंने कभी भी अपने आपको उस पद पर देखा नहीं कलपना भी नहीं की है और आज भी नहीं कर रहा हूँ कि मैं कोई प्रधान मंत्री हूँ जब फाइल पर साइन करता हूँ एक जिम्मेवारी होती है तब तो प्रधान मंत्री की दाइट्व के रूप में मुझे काम करना होता है लेकिन उसके बाद फाइल जैसी चली जाती है मैं प्रधान मंत्री नहीं रहता हूँ मैं सिर्फ और सिर्फ एक सो तीस करोर देश वास्यों के परिवार का सदस्य बन जाता हूँ आपी के परिवार के सदस्य के रूप में एक प्रधान सेवक के रूप में जहां भी रहता हूँ काम करता रहता हूँ और आगे भी एक परिवार के सदस्य के नाते परिवार के आशा कांक्शाओं से जुड़ना 130 करोर देश्वाचियों का परिवार यही सब कुछ है मेरी जिन्दगी में आप ही है सब कुछ मेरी जिन्दगी में और यह जिन्दगी भी आप ही के लिए है और जब हमारी सरकार अपने आठ वर्ष पूरे कर रही है तो आज मैं फिर से मैं इस देव भूमी से मेरा संकल्प भी दोहराऊंगा क्योंकि संकल्प को बार बार स्मरन करते रहना चाहिए संकल्प कभी विस्पृति नहीं होनी चाहिए और मेरा संकल्प था आज है आगे भी रहेगा जिस संकल्प के लिए जिऊंगा जिस संकर्प के लिए जूचता रहूंगा जिस संकर्प के लिए आप सब के साथ चलता रहूंगा और इसलिए मेरा ये संकर्प है भारतवासी के सम्मान के लिए भारतवासी की सुरक्षा उस हर भारतवासी की समृत्ती कैसे बढ़े भारतवासी की शुक्सांती की जिंदगी क ऐसे मिलें उसी एक भाव से गरीब से गरीब दलीत हो पीडीत हो शोशीत हो बंचीत हो दूर सुदूर जंगलों में रहने वाले लोग हो पहाड़ी की चोटियों पर रहने वाले छूट पूर रहने वाले का दो परिबार हो हर किसी का कल्यार करने के लिए जितना जादा काम कर सकता हूँ उसको करता रहूं इसी भाव को ले करके मैं आज फिर से एक बार इस देव भूमी से अपने आपको संकल्पित करता हूँ साथियों हम सभी मिलकर भारत को उस उन्चाई तक पहुंचाएंगे जहां पहुंचने का सपना आज़ादी के लिए मरमिट जाने वाले लोगों ने देखा था आज़ादी के इस अमरित महुत्सों में भारत के बहुत उजवल भविश के विस्वास के साथ भारत की युवा शक्ति भारत की नारी शक्ति उस पर पूरा बरोसा रखते हुए मैं आज आपके बीच आया हूँ साथियों जीवन पे जब हम बड़े लक्षों की तरफ आगे बढ़ते हैं तो कई बार ये देखना भी जरू ही होता है कि हम चले कहां से थे शुरूवात कहां से थी की और जब उसको याद करते हैं तभी तो हिसाब किताब का पता चलता है कि कहां से निकले और कहां पहुँचे हमारी गती कैसी रही हमारी प्रगती कैसी रही हमारी उपलब्दिया कैसे रही है हम अगर 2014 से पहले के दिनों को याद करें उन दिनों को भूलना मत साथियों तब जाकर के ही आज के दिवसों का मुल्य समझ आएगा आज की परिस्तितियों को देखे पता चलेगा साथियों देश ने बहुत लंबा सफरताय किया है 2014 से पहले अकमार की सुर्खियों बरी रहती थी हेडलाइन बनी रहती थी टीवी के पर चर्चा होती रहती थी बात क्या होती थी? बात होती थी लूत और खसोट की बात होती थी बात होती थी ब्रक्ताचार की बात होती थी गोटालों की बात होती थी भाई भती जेवात की बात होती थी अपसरसाई की बात होती थी अटकी लटकी फटकी योजनाओं की लेकिन वक्त बदल चुका आज चर्चा होती है सरकारी योजनाओं से मिलने वाले लाव की सिर्षा से कोई समादेवी शिर्मोर से हमारी कोई समादेवी कह देती है कि मुझे ये लाव मिल गया आखरी घर तक पहुंचने का प्रयास होता है गरीबों के हक का पैसा सीधा उनके खाते में पहुंचने की बात होती है अच चर्चा होती है दुनिया में भारत के स्टार्ट अप की अच चर्चा होती है बर्ल बैंक भी चर्चा करता है भारत के इज आप डूइंग बिजनेस की अच हिंदुस्तान के निर्दोष नागरिक चर्चा करती है अप राधियोपर नकिल कसने की हमारी ताकत की बरस्ताच को सिस्टिम का जरूरी हिस्सा मान लिया था तब कि सरकार प्रत्ताचार से लड़ने की बजाए उसके आगे गुटने टेक चुकी थी तब देश देख रहा था कि योजनाओं का पैसा जरूरत मन तक पहुंचने के पहले ही लूट जाता है लेकिन आज चर्चा जंदन खातों स से बनी त्री शक्ती की हो रही है पहले रसोई में दुवा सेहने की मजबूरी थी आज उजवला योजना से सिलेंडर पाने की सहुलियत है पहले खुले में सोच की बेवसी थी आज घर में सोचाले बनवाकर सम्मान से जीने की आजादी है पहले इलाज के लिए पैसे जुटाने की बेवसी थी आज हर गरीब को आईशमान भारत का सहारा है पहले ट्रीपल तलाग का डर था अब अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ने का होसला है साथियों 2014 से पहले देश की सुरक्षा को लेकर चिंता थी आज सर्जिकल स्ट्राइक एर स्ट्राइक का गर्व है हमारी सीवा पहले से जादा सुरक्षी थै पहले देश का नौर्थिस अपने असंतुलित विकात से भेद भाव से आहत था दुखी था आज हमारा नौर्थिस दिल से भी जुड़ा है और आज दुनिक इंफ्रास्टर से भी जुड़ रहा है सेवा सुसासन और गरीबों के कल्यार के लिए बनी हमारी योजनाओं ने लोगों के लिए सरकार के माई नहीं बदल दिये अब सरकार माई बाप नहीं है वो वक्त चला गया अब सरकार सेवक है सेवक जंता जनार्दन की सेवक है अब सरकार जीवन में दखल देने के लिए नहीं बल्कि जीवन को आसान बनाने के लिए काम कर रही है बीते वर्षों में हम विकास की राजनीती को देश की मुख्यधारा में लाए है विकास की इसी आकांच्छा में लोग स्थीर सरकार चुन रहे है डबल इंजीन की सरकार चुन रहे है साथियों हम लोग अकसर सुनते हैं कि सरकारे आती है जाती है लेकिन सिस्टिम वही रहता है हमारी सरकार ने इस सिस्टिम को ही गरीबों के लिए ज़्यादा सम्मेजन जिल बनाया उसमें निरंतर सुधार की है पी-म आवास योजना हो स्कॉलर्शिप देना हो या फिर पेंशन योजना है टेक्नलोजी की मदद से हमने ब्रस्ता चार का स्कोप कम से कम कर दिया जिन समस्याओं को पहले पर्मेनेंट मान लिया गया था हम उसके पर्मेनेंट सॉलूशन देने का प्रयास कर रहे हैं जब सेवा सुशाशन और गरीब कल्यान का लक्ष हो तो कैसे काम होता है इसका एक उधारण है डायरेक बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम अभी मैं जो कह रहा था डीवीटी के मात्यम से डायरेक बेनिफिट स्कीम के मात्यम से दस करोर से अधिक किसान परिवारों के बैंक खाते में सीधे 21,000 करोर रुपिये ट्रांसपर हो गए ये हमारे छोटे किसानों की सेवा के लिए है उनके सम्मान की नीदी है बीते आठ साल में ऐसे ही डीवीटी के जरी हमने 22,000 करोर रुपिये से ज़्यादा सीधे देश वाजियों के अकाउंट में ट्रांसपर किये है और ऐसा नहीं हुआ कि 100 पैसा भेजा तो पहले 85 पैसा लापता हो जाता था जितने पैसे भेजे वो पूरे के पूरे सही पते पर सही लाभारती के बैंक खातों में भेजे गए है साथियों आज इस योजना की वज़े से सवा दो लाग करोड रुप्य की लिकेज रुकी है पहले यही सवा दो लाग करोड रुप्य बिचोलियों के हाथों में चले जाते थे दलालों के हाथों में चले जाते थे इसी डिबीटी की वज़े से देश में सरकारी योजनाओं का गलत लाब उठाने वाले नव करोड से जादा फर्जी नामों को हमले लिस्ट से हटाया आप सोचिए फर्जी नाम कांगेजों में चड़ा कर गैस सबसीडी बच्चों की पढ़ाई के लिए बेजी गई फीज कुपोशन से मुक्ति के लिए बेजा गया पैसा सब कुछ लूटने का देश में खुरा खेल चल रहा था ये क्या देश के गरीब के साथ अन्याय नहीं था जो बच्चे उजवल भविश की आशा करते हैं उन बच्चों के साथ अन्याय नहीं था क्या ये पाँप नहीं था अगर कोरोना के समय यही नव करोड फरजी नाम कागजों में रहते तो क्या गरीब को सरकार के प्रयासों का लाब मिल पाता क्या साथियों गरीब का जब रोज मरा का संगर्श कम होता है जब वो ससक्त होता है तब वो अपनी गरीबी दूर करने के लिए नई उर्जा के साथ जुड़ जाता है इसी सोच के साथ हमारी सरकार पहले दिन से गरीब को ससक्त करने में जुटी है हमने उसके जीवन की एक एक जिन्ता को कम करने का प्रयास किया आज देश के तीन करोड गरीबों के पास उनके पक्के और नए गर्भी जहां आज वो रहने लगे है आज देश के पचास करोड से जादा गरीबों के पास पाँच लाख रुपिय तक के मुप्त इलाज की सुविधा है आज देश के पचीश करोड से अधिक गरीबों के पास दो दो लाख रुपिय का एक्सिडेंट इंशुरंस और टर्म इंशुरंस है बीमा है आज देश के लगभग पैतालीस करोड गरीबों के पास जनदन बैंक खाता है मैं आज बहुत गर्व से कह सकता हूँ कि देश में शाहिद ही कोई ऐसा परिवार होगा जो सरकार की किसी ने किसी योजना से जुड़ा न हो योजना उसे लाव न देती हो हमने दूर सुदूर पहुँच कर लोगों को वैक्सिन लगाई हैं देश करीब दो सो करोड वैक्सिन डोज के रिकॉर्ड सर पर पहुंच रहा है और मैं जैराम जी को बदाई दूँगा करोणा काल में जिस प्रकार से उनकी सरकार ने काम किया है और उन्होंने ये टुरिस्ट डेस्टिनेशन होने के कारण टुरिजम के लिए तकलीब नहों इस लिए उन्होंने वैक्सिनेशन को इतना तेजी से चलाया हिंदुस्तान में सबसे पहले वेक्सिनेशन का काम पूरा करने वालों में जैराम जी की सरकार अग्रिम पंक्ति में रही है साथियों हमने गाउं में रहने वाले छे करोर परिवारों को साप पानी के कनेक्शन से जोड़ा है नल से जल साथियों हमने 35 करोड मुद्रा लोन देकर गाउं और छोटे शहरों में करोडों युवाओं को स्वरोजगार का अउसर दिया है मुद्रा लोन लेकर कोई टेक्सी चला रहा है कोई टेलरिंग की दुकान खोल रहा है कोई बितिया अपना स्वयम का कारोबार शुरू कर रही है रेडी ठेले पट्री पर काम करने वाले लगबग 45 लाग साथियों को भी पहली बार बैंकों से रण मिला है अपने काम को बढ़ाने का रास्ता मिला है और जो प्रधान मंत्री मुद्रा योजना है न मेरे लिए संतोष की बात है उसमें 70% बैंक से पैसा प्राप्ट करने वालों में 70% हमारी माताए बहने हैं जो एंट्रपेनर बन करके आज लोगों को रोजगार दे रही है साथ क्यों यहां हिमाचल प्रधेश के तो हर गर से शायद ही कोई परिवार ऐसा होगा जिस परिवार से कोई सैनिक न निकला हो यह वीरों की भूमी है जी यह वीर माताओं की भूमी है जो अपने गोच से बीरों को जन्म देती है जो बीर माताओं भूमी की रक्षा के लिए 2400 घंटे अपने आप को खपाते रहते साथ क्यों यह सैनिकों की भूमी है यह सैनि परिवारों की भूमी है यहां के लोग कभी भूल नहीं सकते कि पहले की सरकारों ने उनके साथ किस तरह का वर्ताव किया वन रैंक वन पेंशन के नाम पर कैसे उन्हें दोखा दिया अभी हम लदाक के एक पुर्वसैनिक से बात कर रहे थे जीवन सेना में बिताया था उसको पक्का घर हमारे आने के बाद मिल रहा है साथ्यों उनको निवर्त हो गए भी 30-40 साल हो गए है साथ्यों सेन्य परिवार हमारी सम्वेदन सिल्टा को भली बाती समझता है यह हमारी है सरकार है जिसने दा चार दसकों के इंतजार के बाद वन रैंक वन पेंशन को लागू किया हमारे पुर्वसैनिकों को एरियर का पैसा दिया इसका बहुत बड़ा लाब हिमाचल के हर परिवार को हुआ है साथ्यों हमारे देश में दसकों तक बोट बैंक की राजनिती हुई है अपना अपना बोट बैंक बनाने की राजनिती ने देश का बहुत नुक्षान किया है हम बोट बैंक बनाने के लिए नहीं के लिए काम कर रहे हैं जब दे राष्ट के नम निर्मार का हो जब लक्ष आत्मंदिर भर भारत का हो जब इरादा 130 करोड देश वास्यों की सेवा और उनका कल्यार करने का हो तो वोट बैंक नहीं बनाये जाते सभी देश वास्यों का विश्वास जीता जाता है इसलिए हम सबका सार्थ सबका अभिकास सबका विश्वास और सबका प्रयास की भावना से आगे बढ़ रहे हैं सरकार की योजनाओं का लाप सबको मिले हर गरीब को मिले कोई गरीब छूटे नहीं अब यही सरकार की सोच है और इसी एप्रोच से हम काम कर रहे हैं हमने शत्प्रतिशत लाब शत्प्रतिशत लाबार्ति तक पहुचाने का बिड़ा उठाया है लाबार्तियों के सेचुरेशन का प्रण लिया है शत्प्रतिशत ससक्तिकरण यानि भेदभाव खत्म, सिफारीश खत्म, तुष्टिकरण खत्म, शत्प्रतिशत ससक्तिकरण यानि हर गरीब को सरकारी योजनाओं का पूरा लाब मुझे ये जानकर अच्छा लगा कि जैराम जी के नेत्रतों में हिमाचल प्रदेश इस दिशा में बहुत अच्छा काम कर रहा है हर गर चल योजना में भी हिमाचल 90 प्रतिशत गरों को कवर कर चुका है किन्नोर लाहुच्पिती चंबा हमीवपूर जैसे जिलों में तो शत्त प्रतिशत कवरेज हासिल की जा चुकी है चाथियो मुझे आध है 2014 से पहले जब मैं आपके बीच आता था तो कहता था कि भारत दुनिया से आँख जुका कर नहीं आँख मिला कर बात करेगा आज भारत मजबूरी में आज भारत मजबूरी में दोस्ती का हाथ नहीं बढ़ाता है और जब मजबूरी में दोस्ती का हाथ बढ़ाता है न तो ऐसे बढ़ाता है बलकि आज भारत मदद करने के लिए हाथ बढ़ाता है और हाथ ऐसे करके ले जाता है कोरोना काल में भी हमने 150 से ज़्यादा देशों को दवाईया भेजी है वैक्सिन भेजी है और इसमें हिमाचल प्रदेश के फार्मा हब बद्दी की भी बड़ी भुमी का रही है भारत ने सिद्ध किया है कि हमारे पास पोटेंशल भी है और हम पर्फॉर्मर भी है अंतर राष्टे संस्ताय भी मान रही है कि भारत में गरीबी कम हो रही है लोगों के पास सुविदाय बढ़ रही है इसलिए अब भारत को सिर्फ अपने लोगों की आवशक्ता यही पूरी नहीं कर रही है बल्कि लोगों की जागी हुई आकांग्शाओं को भी हमें पुरा कर रहा है हमें 21 वी सदी के बुलंद भारत के लिए आने वाली फीडियों के उजबल भविश्च के लिए अपने आपको खपाना है एक ऐसा भारत जिसकी पहचान अभाव नहीं बल्कि आदुनिकता हो एक ऐसा भारत जिसमें लोकल मेनिफेक्चरर लोकल डिमांड को भी पुरा करें और दुनिया के बाजारों में भी अपना सामान बेचें एक ऐसा भारत जो आत्मदिरवर हो जो अपने लोकल के लिए वोकल हो जिसे अपने स्थानिय उत्पादों पर गर्व हो हमारे हिमा चलका तो हस्त सिल्प यहां की वास्तुकला बैसे ही इतनी मज़ूर है चंबा का बेटल वर्क सोलन की पाइन आर्ट कांगडा की मिनियेचर पेंटिंग के लोग और इसे ही देखे हैं और टूरिस्ट लोग दिवाने हो जाते हैं ऐसे उत्पाद देश के कौने कौने में पहुंचे अंतराश्टिय बजारों की रोड़क बढ़ाए इसके लिए हम काम कर रहे है वैसे भाई और भेनों हिमा चलके स्थानिय उत्पादों की चमक तो अब का काशी में बाबा विश्वनात के मंदिर तक पहुंच गई है कुल्णू में बड़ी कुल्णू में बनी हमारी माताव बहने बनाती है कुल्णू में बनी पूले सर्दी के मौसम में काशी विष्वनात मंदीर के पुजारियों और सुरक्षा कर्मियों की मदर्दगार बन रही है बनारस का सांसद होने के नाते मैं इस उपहार के लिए हिमाचल प्रदेश के लोगों का विशेस आभार व्यक्त करता हूं साथियों बिते आठ वर्षों के प्रयासों के जो नतीजे मिले हैं उनसे मैं बहुत विश्वाज भरा हुआ हूँ आत्म विश्वाज से भरा हुआ हूँ हम भारत वास्यों के सामर्थ के आगे कोई भी लक्ष असंभव नहीं है आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थे बवस्ताओं में एक है आज भारत में रिकॉर्ड विदेशी निवेश हो रहा है आज भारत रिकॉर्ड एक्सपोर्ट कर रहा है आठ साल पहले स्टार्ट अप्स के मामले में हम कहीं नहीं थे आज तीसरे बड़े स्टार्ट अप इको सिस्टिम है तीसरे बड़े करीब करीब हर हपते हर हपते हजारों करोड रुप्यों की कंपनी हमारे युवा तयार कर रहे है आने वाले पतीश साल के विराठ संकल्पों की सिद्धि के लिए देश नई अर्थिववस्ता के नए इंफ्रास्टेक्टर का निर्माण भी तेजी से कर रहा है हम एक दूसरे को सपोर्ट करने वाली मल्टी मोडल कनेक्टिविटी पर फोकस कर रहे है इस बजेट में हमने जो परवत माला योजना की गोशना की है वो हिमाचल जैसे पहाडी परदेश में कनेक्टिविटी को और मजबूत करेगी इतना ही नहीं हमने वाइबरन बॉर्डर विलेज इसकी जो योजना बजेट में रखी है उसके कारण सीमा पर बसे हुए जो गाव है ये गाव वाइबरन बने तुरिस डेस्टिनेशन बने एक्टिविटी के सेंटर बने सीमा पर सते हुए गाव उनके विकांच के लिए भारत सरकार ने एक विशेश योजना बनाई है ये वाइबरन बॉर्डर विलेज की योजना का लाव मेरे हिमा चल के सीमा वरती गावों को स्वाभावी कुरुप से मिलने वाला है साथियो आज जब हम दुनिया का सर्वस्रेश्ट डिजिटल इंफ्राशेक्टेर बनाने पर फोकस कर रहे है हम देज बर में स्वास्त सेवाओं के आधुनी करन पर काम कर रहे है आईश्मान भारत हेल्थ इंफ्राशेक्टेर मिशन के तहट जीला और ब्लॉक्स तर पर क्रिटिकल हेल्थ केर सुविदाएं हम तयार कर रहे हैं हर जिले में हर जिले में एक मेडिकल कॉलेज हो इस दिशा में काम चल रहा है और इतना ही नहीं गरीब मा का बेटा बेटी भी अब डॉक्टर बनने का सपना पूरा कर सकता है पहले तो हाल ये था कि अगर उसको स्कूली सिच्छा अंग्रेजी में नहीं हुई तो डॉक्टर होने के सपने अधूरे रह जाते थे अब हमने तय किया है मेडिकल और टेक्निकल एजुकेशन हम मात्रु भाषा में करने को प्रमोट करेंगे ताकि गरीब से गरीब का बच्चा गाउं का बच्चा भी डॉक्टर बन सके और इसलिए उसे अंग्रेजी के गुलाम होने की जरुरत नहीं पड़ेगी साथियों देश में एम्स जैसे बैतरिन संस्तानों का दाइरा देश के दूर सुदूर के राज्यों तक बढ़ाया जा रहा है बिलास्पूर में बन रहा एम्स का इसका एक प्रत्यक्ष प्रमाण है अब हिमाचल वासियों को चंडी गड़िया दिल्ली जाने की मजबूरी नहीं रहेगी साथियों ये सारे प्रयास हिमाचल प्रदेश के विकास को भी गती देने का काम कर रहा है जब अर्थे बवस्ता मजबूत होती है रोड कनेक्टिविटी इंटरनेट कनेक्टिविटी बढ़ती है स्वास्त सेवाएं सुधरती है तो ये टूरिजम को भी बढ़ाता है भारत अपने हां जिस तरह ड्रॉन की मैनिफेक्टिनिंग बढ़ा रहा है ड्रॉन का इस्तमाल बढ़ा रहा है उससे हमारे दूर दराज के जो ख्षेतर है हिंदुस्तान के दूर दराजे जो भी इलाके है चाहे पाड़ी हो जंगल के इलाके हो जैसे हिमाचल के दूर दराज के इलाके है वहाँ पर इस ड्रोन सेवाओं का बहुत बढ़ा लाब मिलने वारा है भाई और बहनों बीते आठ वर्सों में आजादी के सोवे वर्स के लिए यानि 2047 के लिए मजबुर आद्दार तैयार हुआ है इस अमरुतकान में सिद्धियों के लिए एकी मंत्र है सबका प्रयास सब जुड़े सब जुटे और सब बड़े इसी भाव के साथ हमें काम करना है कितनी सद्यों के बार और कितनी पीडियों के बार ये सवभाग्य हमें मिला है हमारी आपकी पीडि को मिला है इसलिए आईए हम संकल परे हम सब हम सब का प्रयास के इस आवाहान में अपनी सक्रिय भागिदारी निभाएंगे अपना हर कर्तब निभाएंगे इसी विश्वास के साथ आज देहमाचल ने आशिरवाद दिये हैं और देश के हट ब्लोक में आज इस कारकम से लोग जुड़े हुए आज पूरा हिंदुस्तान शिमला से जुड़ा हुआ है करोडो करोडो लोग जुड़े हुए है और आज मैं आज शिमला की धत्ति से उन करोडो देश वास्यों से बात कर रहा हूँ मैं उन करोडो करोडो देश वास्यों को अनेक अनेक सुबकामनाई देता हूँ और आपके आशिरवाद बढ़े रहे हम और ज्यादा काम करते रहे दिनराज काम करते रहे जिजान से जुटे रहे इसी एक भावना को आगे लेते हुए आप सब के आशिरवाद के साथ मैं फिर एक बार आप सब का रदय से धन्यवाद करता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद